दोस्तों आज की वीडियो बहुत कमाल की होने वाली है क्योंकि आज दोस्तों बात करने वाले हैं volume analysis के बारे में। और volume analysis के अंदर एक चीज़ है जिसको हम कहते हैं volume contraction. तो volume contraction दोस्तों हम सीखेंगे। contraction को दोस्तों हिंदी में कहते हैं सिकुड़ना या सिकुड़ा हुआ दिखाई देना। तो अगर आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने एक पैटर्न लगाया हुआ है, तो वॉल्यूम जब सिकुड़ जाता है तो वो आपको कुछ कहने की कोशिश करता है चार्ट के ऊपर, जिससे आप ये समझने में आपको मदद मिलती है कि चार्ट किधर जा सकता है, यानी price action किधर की तरफ हो सकता है। उसकी एक प्रोबेबिलिटी दोस्तों आपको मिलती है जिसका आप यूज़ करके अच्छे trading डिसीजन ले सकते हैं, अपनी एक्यूरेसी को बढ़ा सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों contraction की बात करेंगे, volume analysis की बात करेंगे, कैसे ये volume analysis आप कर सकते हो। अच्छा, वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये जो contraction मेथड है ये मेरा मेथड नहीं है, आ, ये एक ट्रेडर है जिनका नाम है मार्क मिनरविनी। इनकी बुक आपको मिल जाएगी, बहुत सारी बुक्स अवेलेबल है, तीन चार बुक्स आपको मिल जाएंगी इंटरनेट के ऊपर, अगर मौका मिले तो ज़रूर पढ़ना आप। इनकी जो बुक है उसके अंदर ये volume contraction दिया गया है और ये volume contraction बहुत ज़बरदस्त काम करता है। और जो मार्क है, जो ट्रेडर है, उन्होंने 200% से ज़्यादा का रिटर्न निकाला है स्टॉक ट्रेड करके शॉर्ट टर्म के अंदर। तो आप ये समझ सकते हैं कि जिस ट्रेडर ने ये बताया है, जो इंडिविजुअल ट्रेडर है जिसने ये बताया है, तो क्या पावर होगी इस मेथड के अंदर, उसको दोस्तों समझेंगे। बाकी दोस्तों उनका एक कंप्लीट मेथड है स्टॉक बाय करने का, सिर्फ ये तो एक छोटा सा पार्ट है उसके अंदर। तो फिलहाल आज volume contraction पढ़ेंगे, बाकी इन फ्यूचर हम बाकी चीज़ों को भी जो मार्क विनी साहब ने बताई है उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, समझते हैं क्या होता है volume contraction और किस तरीके से आपको trading में हेल्प कर सकता है। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal। तो volume contraction समझने से पहले थोड़ा सा वॉल्यूम बता देता हूँ, वॉल्यूम होता क्या है। देखिए सारे इंडिकेटर एक तरफ जो price action को फॉलो करके आपको कोई सिग्नल देते हैं, और वॉल्यूम अपने आप में वन मैन आर्मी की तरह है। तो volume analysis बहुत सिंपल चीज़ है और बहुत इफेक्टिव भी है, बहुत सारे ट्रेडर इसका यूज़ करते हैं अपनी trading के अंदर। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी ट्रेडर हैं जो फिलहाल वॉल्यूम्स को नहीं देखते, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत कमाल की चीज़ है। चलिए ज़रा समझते हैं तो वॉल्यूम होता क्या है, क्या चीज़ है। मान लेते हैं यही चार्ट हम देखते हैं, कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं। मान लेते हैं ये वाला दिन है और ये एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि ये एक दिन की कैंडल बनी है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए। तो मान लेते हैं कि आज के दिन बाय हुआ, ठीक है, इस पर्टिकुलर स्टॉक पर, और एक लाख क्वांटिटी बाय हुई। कितनी? एक लाख। एक लाख क्वांटिटी बाय हुई और सेल कितनी हुई? यहाँ सेल लगा लेते हैं, ठीक है, सेल भी दोस्तों एक लाख क्वांटिटी हुई, ठीक है। तो ये दोस्तों ट्रेड हुआ, एक लाख लोग, एक लाख बाय हुआ, एक लाख सेल हुआ। तो वॉल्यूम दोस्तों कितना हुआ? तो वॉल्यूम दोस्तों इसका हुआ एक लाख।
दैट्स इट. इसको दोस्तों वॉल्यूम कहते हैं। कितना एक पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर ट्रेड हुआ वो दोस्तों वॉल्यूम है। अब यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन पता है क्या आता है? लास्ट टाइम जब मैंने चार पांच वीडियो पहले एक वॉल्यूम की एक वीडियो डाली थी, उसके अंदर मेरे पास एक क्वेश्चन आया था कि भाई एक लाख लोगों ने खरीदा और एक लाख लोगों ने ही बेच दिया, तो ये प्राइस ऊपर नीचे कैसे हो रहे हैं? कभी ये नीचे गिर रहा है, कभी ये ऊपर गिर रहा है, ये कैसे हो रहा है? भाई जितनों ने खरीदा उतने ही तो बेच दिया, तो वहीं की वहीं रुका रहना चाहिए। ये प्राइस ऊपर नीचे कैसे हो रहे हैं? अब जरा इसको समझते हैं कि ये प्राइस ऊपर नीचे कैसे होते हैं। वॉल्यूम अपनी जगह पर है, जितने लोग खरीदेंगे उतने ही बेचेंगे ऑब्वियसली, लेकिन वॉल जो प्राइस है वो किस तरीके से बढ़ते हैं जरा समझते हैं। मान लेते हैं दोस्तों एक गाड़ी है, ठीक है, एक गाड़ी बना लेते हैं। आके मुझे बहुत अच्छी ड्राइंग आती नहीं है, बस काम चलाने ना, कार्टून गाड़ी लग रही है, पता नहीं शार्क लग रही है, क्या लग रहा है ये। चलिए अब एक गाड़ी है, ठीक है, मान लेते हैं इसके ऊपर ट्रेड हो रहा है, लोग इसको खरीदना चाहते हैं और लोग इसको बेचना भी चाहते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं कि प्राइस ऊपर कैसे जाता है। तो सबसे पहले ऊपर की बात कर लेते हैं, जब लोग प्राइस ऊपर लेके जाने वाले हैं। मान लेते हैं किसी के पास ये गाड़ी है और उसने एक लाख रुपए की ये गाड़ी खरीदी थी एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। अब एक सेलर आता है, वो कहता है जी मुझे आपकी ये गाड़ी चाहिए, मैं इस गाड़ी के लिए एक लाख दस हज़ार रुपये देने के लिए तैयार हूँ। तो क्या हुआ, एक लाख दस हज़ार में वो गाड़ी बिक गई, किसी ने उसको खरीद लिया। तो यहाँ पर देखिए खरीदने वाले कितने और बेचने वाले कितने हैं, भाई एक ही बंदा खरीदने वाला और एक ही बंदा बेचने वाला है। अब यहाँ पर एक लाख भी हो सकते हैं, दो लाख भी हो सकते हैं, व्हाटएवर, लेकिन है तो उतने ही ना भाई, जिन जिन्होंने जितना खरीदा उतनी ही क्वांटिटी तो बेची। तो यहाँ पर देखिए एक ही बंदा था जिसने बेचा और यहाँ खरीदने वाला भी एक था, या सौ बंदे भी हो सकते थे भाई, सौ क्वांटिटी सौ गाड़ियाँ भी हो सकती थी, भाई सौ गाड़ियाँ मैं खरीदूंगा, सौ गाड़ियाँ मैं बेचूंगा, तो वो वॉल्यूम हो गया। तो यहाँ पर वॉल्यूम तो एक ही है, लेकिन यहाँ पर क्या चीज़ हुई, यहाँ पर एक प्राइस बढ़ा। जिस बंदे ने इसको खरीदा उसको ये इतनी अट्रैक्टिव लग रही थी कि वो उसके लिए दस हज़ार रुपये फालतू देने के लिए तैयार था। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, प्राइस इंक्रीज हो रहा है। अब यहाँ पर एक ही बंदा खरीदने वाला है, एक ही बंदा बेचने वाला है, बराबर ही बराबर तो है। अब यहाँ पर देखिए एक और बंदा आ गया नया, वो कहता है जी भाई एक बीस में मेरे को दे दो, मैं खरीद लूंगा, मुझे बहुत पसंद है गाड़ी, भाई मेरे काम की है, मैं खरीदूंगा। अब यहाँ पर देखिए एक बंदा खरीदने वाला, अब ये वाला बंदा बेचने वाला था, अब ऐसे सर्कल घूमा है, ठीक है। तो यहाँ भी बराबर ही बराबर है, जितने खरीदने वाले उतने ही बेचने वाले, लेकिन कीमत बढ़ रही है। तो जो खरीदने वाला है वो हायर प्राइस देने के लिए तैयार बैठा है, तभी स्टॉक का प्राइस ऊपर जाता है। और अगर कोई खरीदने वाला लोअर प्राइस देने के लिए बैठा होगा तो प्राइस नीचे जाएगा। एग्जाम्पल से समझते हैं। अब मान लेते हैं कि अब इसका प्राइस बढ़ गया, भाई एक लाख से एक लाख बीस हज़ार रुपये गाड़ी की कीमत चली गई, लेकिन जिसने एक लाख बीस हज़ार में खरीदी थी ना, उसको कुछ समय बाद लग रहा है बेकार है यार, ये तो मुझे गाड़ी ना तो समझ में आ रही है और ये मुझे दुखी कर रही है, और कोई नया बंदा मिल भी नहीं रहा खरीदने वाला, कोई एक, एक लाख बीस हज़ार रुपये देने वाला भी नहीं मिल रहा, उससे ऊपर देने वाला भी नहीं मिल रहा। तो अब क्या है, इसने क्या करा, इसकी प्राइस गिरा दी है। अब ये कह रहा है जी मैं गाड़ी सस्ते में बेच दूंगा और मुझे कोई एक दस ही दे दो तो मैं ले लूँगा। अब यहाँ पर देखिए एक बायर था, उसको अट्रैक्टिव लगा, उसको ऐसा लगा भाई एक लाख एक लाख बीस हज़ार की गाड़ी एक दस में मिल रही है, चलो मैं ले लेता हूँ। हालांकि खास इंटरेस्टेड नहीं है वो, लेकिन फिर भी कीमत कम हुई तो उसने सोचा कि चलो मैं खरीद लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए एक बेचने वाला था और एक ही खरीदने वाला था, बराबर बराबर थे ना, लेकिन कीमत गिर गई। कीमत इसलिए गिर गई क्योंकि जो गाड़ी पहले अट्रैक्टिव लग रही थी वो अब अट्रैक्टिव नहीं लग रही। उसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, रीज़न एक नहीं है, बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। चलिए अब इसने खरीद ली ये गाड़ी, अब ये भी गाड़ी से परेशान हो गया या कोई उसको और कोई प्रॉब्लम होगी, कोई भी रीज़न हो सकता है। अब ये कहता है कि भाई मुझे बेचनी है, अब इसको कोई हायर प्राइस पे कोई मिल नहीं रहा बायर, इसने क्या करा, कीमत गिरा दी। अगर कीमत गिरा दी, अब कहता जी मैं एक लाख रुपए की बेच दूंगा, जिसको खरीदनी है खरीद लो। अब एक लाख रुपए में एक बंदा आ गया कि चलो जी मुझे दे दो, एक लाख में तो मैं खरीद लूँगा। तो उसने क्या करा, इसको इसको ट्रांसफ़र कर दी। तो यहाँ बेचने वाला एक, यहाँ खरीदने वाला एक। तो क्या हो रहा है, जब कोई बायर ज़्यादा प्रीमियम देने के लिए तैयार है तो कीमत बढ़ जाती है, और जब कोई बायर लोअर प्रीमियम देने के लिए तैयार है तो कीमत गिर जाती है। तो इस तरीके से दोस्तों मार्केट के अंदर कीमत बढ़ती है स्टॉक की, और इस तरीके से कीमत गिरती है। तो वॉल्यूम समझ में आ गया, प्राइस कैसे चढ़ते हैं, प्राइस कैसे गिरते हैं, ये भी समझ में आ गया। अब समझेंगे दोस्तों volume contraction. volume contraction समझने के लिए सबसे ज़रूरी है चार्ट के ऊपर वॉल्यूम लगा दिया जाए। तो जो भी आपका trading सिस्टम है, सारी जगह वॉल्यूम का चार्ट फ्री अवेलेबल है, आप देख सकते हैं। बाकी अगर किसी के पास trading डीमेट अकाउंट नहीं है तो ट्रेडिंग व्यू पे जाकर के देख लीजिए, वहाँ मिल जाएगा। तो ये देखिए वॉल्यूम मैंने लगा दी है। अब नीचे देखिए आपको कुछ वॉल्यूम्स की बिल्डिंग्स दिखाई दे रही है। तो यहाँ का, यहाँ ज़्यादा ट्रेड हुआ, यहाँ कम ट्रेड हुआ, यहाँ ज़्यादा हुआ। तो ये कम ज़्यादा जो ट्रेड हो रहा है ये किस तरीके से प्राइस को एनालिसिस करने में आपकी हेल्प करेंगे, किस तरीके से टेक्निकल एनालिसिस करने में आपकी मदद करेंगे, इसको ज़रा समझते हैं। देखिए दोस्तों क्या है कि ये जो बिल्डिंग्स बनती है ना नीचे वॉल्यूम्स की, ये देखना मुझे खास पसंद है नहीं, क्योंकि मुझे बड़ा बोरिंग लगता है और कोई खास क्लैरिफिकेशन नहीं आती। तो मैं इसको अपनी तरीके से मॉडिफाइड कर लेता हूँ। हो सकता है आपको वो मेथड मेरा समझ में आए या पसंद आए, हो सकता है ना भी आए। तो आप चाहे तो बिल्डिंग यूज़ करें, चाहे तो जिस तरीके से मैं अभी इसको लगाऊंगा आप उसको वैसे भी यूज़ कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। फिलहाल जो तरीका मुझे पसंद है वॉल्यूम देखने का वो मैं लगा लेता हूँ, वो सेटिंग कर लेता हूँ मैं। तो यहाँ देखिए वॉल्यूम की सेटिंग्स में मैं जाऊँगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर ये जो रेड वाला है इसको थोड़ा डार्क करते हैं, उसको थोड़ा बोल्ड करते हैं। ग्रीन वाले को भी थोड़ा सा बोल्ड करते हैं, डार्क करते हैं। चलिए दोनों चीज़ हो गई। अब ये जो बिल्डिंग्स बन रही है ना, जो हिस्टोग्राम टाइप का बन रहा है, अब इसकी जगह मुझे चाहिए लाइन। जब मैं लाइन लगाता हूँ मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। तो ये देखिए मैंने अब लाइन लगा लिया। अभी देखिए वॉल्यूम बढ़ रहा है तो लाइन के हिसाब से आपको रेड ग्रीन मतलब प्राइस गिरा, वॉल्यूम इतना था तो रेड दिखाई देगा, यहाँ ग्रीन दिखाई देगा। तो ये मुझे ज़्यादा अच्छी क्लैरिफिकेशन देता है, मेरा ऐसा मानना है। बाकी आप चाहे तो बिल्डिंग यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ दोस्तों मैं एक चीज़ और लगा लेता हूँ सेटिंग्स में, इनपुट्स में जा कर के मैं इसकी मूविंग एवरेज लगा लेता हूँ। ये देखिए, तो ये देखिए वॉल्यूम मूविंग एवरेज मैंने यहाँ लगा ली है। इसको भी थोड़ा सा बोल्ड कर देते हैं।
अब ये देखना मुझे दोस्तों पसंद है। अब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, मूविंग एवरेज के ऊपर जब वॉल्यूम जा रहा है तो आपको बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, जब वॉल्यूम सिकुड़ेगा तो ऑब्वियसली वॉल्यूम जो है मूविंग एवरेज के आसपास आ जाएगा या उससे नीचे चले जाएगा, वो आपको क्लैरिफिकेशन मिल रही है। अब चलिए, तो मार्क्स आप क्या कहते हैं, जरा उसकी जरा उनकी बात सुनते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने चार्ट लगा लिया है। चार्ट दोस्तों है बैंको प्रोडक्ट का, छोटी कंपनियां लगाई है, पाँच हज़ार करोड़ से कम की लगाई है, क्योंकि एज पर जो बुक है उनकी उसमें लिखा गया है कि भाई छोटे स्टॉक्स जो मा, कम मार्केट कैप वाले हैं वो एक साल में दो तीन चार गुना पाँच गुना तक भाग जाते हैं, तो ऐसे स्टॉक पर वो ट्रेड करना पसंद करते हैं। तो उन्हीं के हिसाब से हमने छोटे स्टॉक के ऊपर ये volume contraction देखा है। और वीडियो के दोस्तों लास्ट वाले पार्ट में मैं इंट्राडे के चार्ट के ऊपर भी volume contraction आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए वन वीक का टाइम फ्रेम है, बैंको प्रोडक्ट का चार्ट है, पाँच हज़ार करोड़ से कम की कंपनी है। अब मार्क्स आप क्या कहते हैं, सबसे पहले तो ट्रेंड देख लो कि मार्केट का ट्रेंड क्या चल रहा है। तो टैंक जो ट्रेंड है दोस्तों ऑब्वियसली पॉजिटिव होना चाहिए। तो यहाँ देखिए पॉजिटिव ट्रेंड हमें यहाँ दिखाई दे रहा है स्टॉक का। कहाँ से स्टॉक भागा है, आ, ये देखिए, अगर मैं यहाँ से कैलकुलेट करूँ तो ढाई सौ रुपये के आसपास साइड ट्रेड कर रहा था और लगभग डबल हो गया, पाँच सौ बीस के आसपास हो गया। अब पाँच सौ बीस के आसपास होने के बाद ये देखिए थोड़ा सा नीचे गिरा और थोड़ा सा साइडवेज होता हुआ दिखाई दिया। अब हमें ये एनालिसिस करनी है, क्या ये स्टॉक यहाँ से ऊपर जा सकता है या यहाँ से ये नीचे जाएगा। तो उसके लिए दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, वॉल्यूम को कैप्चर करेंगे। तो मार्क्स आप क्या कहते हैं, लेफ्ट से राइट की तरफ देखना है, लेफ्ट हैंड से यानी लेफ्ट हैंड से राइट की तरफ आपको देखना है कि वॉल्यूम पहले क्या थे और अब क्या है। तो जब ये दोस्तों ये बढ़ रहा था, ये जो ट्रेंड आप देख रहे हैं जब बढ़ रहा था तो वॉल्यूम कैसे थे, ये देखिए वॉल्यूम क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं ना, ठीक है। तो सिक्योर तो नहीं रहे, contraction तो नहीं है। और जैसे ही ये देखिए थोड़ा सा करेक्टिव मोड में आया, थोड़ा सा नीचे गिरा, दो तीन हफ्ते नीचे गिरा, और ये वाला जो फेस आया, इस फेस में अगर आप देखेंगे तो volume contraction में चले गए, यानी सिकुड़ गए। तो ये देखिए वॉल्यूम्स बिल्कुल सिकुड़ गए और मूविंग एवरेज के नीचे ही आ गए सडनली। तो इसका दोस्तों मतलब क्या है, यहाँ पर कुछ लोगों ने बेचा है, माल को तो बेचा है, स्टॉक को तो बेचा है, लेकिन यहाँ पर दोस्तों हमें ये पता लग रहा है कि वॉल्यूम ज़्यादा नहीं है। कुछ लोग बेच ज़रूर रहे हैं, प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन नए लोग आकर के मार्केट के अंदर सेलिंग नहीं कर रहे ज़बरदस्ती की। तो अगर सेलिंग में वॉल्यूम नहीं आ रहे तो इसका मतलब ये है कि मार्केट थोड़ा सा रुकेगा, वीक प्लेयर मार्केट से निकल जाएंगे, स्ट्रॉन्ग प्लेयर मार्केट के अंदर अभी भी है, और नई जैसे बाइंग आएगी तो स्टॉक और तेजी से भाग सकता है। तो अगर वॉल्यूम सिकुड़ गए तो यहाँ पर आपको क्या वेट करना चाहिए, किसी एक कैंडल का ब्रेकआउट आ जाए। जैसे कि उन्होंने बोला है कि यहाँ पर देखिए किसी एक कैंडल का ब्रेकआउट आ जाए, इस आ, जो कंसोलिडेशन फेस है यही एक पिवोट पॉइंट होता है, इस पिवोट पॉइंट पर खरीदना बेटर होता है। तो किसी भी कैंडल का कोई ब्रेकआउट आता है तो वो एक बेहतर बाय हो सकता है, वहां आप बाय कर सकते हैं। ये कोई स्टॉक रिकमेंडेशन नहीं है, ध्यान रखिएगा।
तो मान लेते हैं यहाँ कहीं आसपास आपने बाय कर लिया होता, एक रीजनेबल स्टॉप लॉस लगाया होता, एज पर उनकी बुक वो कहते हैं सात आठ परसेंट दस परसेंट के आसपास स्टॉप लॉस आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ, उसके बाद देखिए स्टॉक के अंदर मूवमेंट देखिए, भाग गया ना बहुत तेज़ी से। कितना भागा, लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास खरीदा था, सात सौ बीस तक चला गया। तो फोर्टी फिफ्टी परसेंट स्टॉक कुछ ही हफ्तों के अंदर भागता हुआ आपको दिखाई दिया। तो इसको दोस्तों volume contraction कहते हैं। किसी एक और चार्ट को लगाकर मैं एग्जांपल दिखाता हूं आपको और अच्छे से समझ में आएगा। तो एक स्टॉक दोस्तों मैंने और लगाया हुआ है, आप ये देखिए पिट्टी इंजीनियरिंग लिमिटेड, ऐसे ऐसे स्टॉक है जिसका नाम आपने पहली बार सुना है, कोई बात नहीं, लेकिन चीज़ों को समझना है वो ज़रूरी है, तो ज़रा समझते हैं क्या हो रहा है। तो ये वाला देखते हैं एक बार एग्जाम्पल, ये अच्छा एग्जाम्पल लग रहा है, ये देखिए, ठीक है, यहाँ देखते हैं क्या हो रहा है। स्टॉक देखिए बहुत तेज़ भागा कुछ ही हफ्तों के अंदर। अगर आप देखेंगे यहाँ पर देखिए दो सौ साठ रुपये का स्टॉक था ये पिट्टी इंजीनियरिंग, और ये देखिए इसने हाई बनाया तीन सौ अस्सी रुपये का। भागा ना बहुत तेज़ी से कुछ ही हफ्तों के अंदर, दो महीने ढाई महीने के अंदर भागा। तो इस समय जब ये भाग रहा था, जब इसकी मूवमेंट ऐसी चल रही थी, इस समय आप वॉल्यूम्स देखिए क्या कर रहे थे। तो वॉल्यूम्स अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इंक्रीज हो रहे थे, दिख रहा है ना, क्लियर दिख रहा है, जो बिल्डिंग से ऊपर जाती हुई दिख रही है ना आपको, तो ये वॉल्यूम इंक्रीज हो रहे हैं। लेकिन उसके बाद दोस्तों चला गया थोड़ा सा कंसोलिडेशन फेस में, ये देखिए यहाँ कंसोलिडेशन फेस में गया और वॉल्यूम देखिए आपको डाउन होते हुए दिखाई दिए। क्या हुआ, वॉल्यूम्स देखिए गिर गए कि मार्केट के अंदर अभी बायर होल्ड करके बैठे हैं, दोबारा बाइंग आ सकती है और जैसी दोबारा बाइंग आएगी वीक प्लेयर यहाँ निकल चुके हैं, नए प्लेयर जैसे ही आएंगे वो उठा देंगे स्टॉक को। तो यहाँ पर देखिए छोटी कंपनी है, अगर आ, कोई अच्छी बाइंग आती है तो तेज़ी से उठेगा। तो यहाँ देखिए किसी भी एक कैंडल का अगर ब्रेकआउट पे अगर आप लेते हैं, जैसे कि देखिए वन वीक का टाइम फ्रेम है, तो यहाँ कहीं आसपास अगर आ, किसी ब्रेकआउट पे लेते बढ़िया आपकी बाइंग हो जाती। देन उसके बाद आप देखिए स्टॉक कहाँ तक भागा है, इनिशियल बेसिस पर ही देखते हैं, दो एक दो महीने का देख रहे, ज़्यादा नहीं। तो ये देखिए 380 से लेकर के स्टॉक ने हाई लगाया है साढ़े छः सौ के आसपास, फिर स्टॉक ऑलमोस्ट 70-80 परसेंट तक भाग गया, राइट। तो ये दोस्तों होता है volume contraction. तो वन वीक के टाइम फ्रेम में हमने देख लिया, सभी टाइम फ्रेम पे आप इसको यूज कर सकते हैं, अपनी स्ट्रेटेजी के साथ आप इसको एड ऑन कर सकते हैं, एक्स्ट्रा एक्यूरेसी मिलने की हाई प्रोबेबिलिटी रहेगी। अब चलिए एक काम करते हैं, इसको इंट्राडे के चार्ट पे लगा करके देखते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट आते हैं। तो इंट्राडे का दोस्तों जो मैं चार्ट लगा रहा हूँ वो लगा रहा हूँ निफ्टी फिफ्टी का, और निफ्टी का जो स्पॉट चार्ट होता है उसके ऊपर trading नहीं होती है, तो वॉल्यूम्स आपको नहीं मिलेंगे, वॉल्यूम्स आपको मिलेंगे फ्यूचर चार्ट के अंदर। तो फ्यूचर का चार्ट लगाना बड़ा ज़रूरी है। तो ये देखिए निफ्टी का मैं अगस्त का फ्यूचर का चार्ट में लगा रहा हूँ। तो ये दोस्तों मैंने चार्ट लगा लिया है। अब एक काम करते हैं, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लेते हैं, इंट्राडे का टाइम फ्रेम लेते हैं और यहाँ पर contraction समझने की कोशिश करेंगे और आपको बहुत मज़ा आएगा जब आप पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में भी contraction देखेंगे।
बहुत ही ज़बरदस्त कॉन्ट्रैक्शंस मिलते हैं इसके अंदर भी और बढ़िया आपको ट्रेडिंग सिग्नल्स मिलेंगे। तो देखिए आज ही के दिन की मार्केट है, मार्केट बहुत ज़बरदस्त ऊपर गया। अब यहाँ पर volume contraction देखिए, तो सबसे पहले बुलिश साइड देखते हैं। बुलिश साइड में देखिए निफ्टी यहाँ से लेके यहाँ तक देखिए तेज़ी से ऊपर गया, ठीक है। उसके बाद देखिए थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिखाई दी, थोड़ा सा साइडवेज हो गया। इस साइडवेज में थोड़ा सा वॉल्यूम्स देखिए, पहले वॉल्यूम्स ऊपर जा रहे थे, अब देखिए जब ये साइडवेज हुआ तो वॉल्यूम सिकुड़ गए, है ना, बिल्कुल सिकुड़ते हुए वॉल्यूम दिखाई दे रहे हैं। contraction हो गया वॉल्यूम का, contraction अगर हो गया है, साथ में देखिए टाइटनिंग प्राइस, प्राइस टाइट होता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो किसी भी एक कैंडल के अगर ब्रेकआउट पे, जैसे कि यहाँ ब्रेकआउट हुआ, अगर आप यहाँ बाय कर लेते हैं एज पर इंट्राडे, प्लस आप अपनी स्ट्रेटजी ज़रूर देखिए, उस स्ट्रेटजी में एड ऑन करना है, सिर्फ इसके बिहाफ पे ट्रेड नहीं ले सकते, और भी बहुत चीज़ें देखनी पड़ती है। तो अगर आपने यहाँ लिया होता तो यहाँ देखिए बढ़िया तरीके से ऊपर चला गया ना। अब देखिए contraction आपको कहीं जगह दिखेगा, यहाँ पर देखिए वॉल्यूम बढ़ा, फिर वापस साइडवेज हुआ, फिर फिर contraction आया, फिर देखिए बढ़ा, यहाँ पर देखिए साइडवेज हुआ, फिर contraction आया, फिर बढ़ा, फिर देखिए यहाँ पर contraction आया, ये देखिए यहाँ पर देखिए थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग हुई, contraction आया, उसके बाद देखिए वापस बढ़ गया। तो आपको contraction से समझ में आ जाता है कि जो मार्केट के अंदर प्रॉफिट बुकिंग हो रही है शायद वो एक्सटेंड नहीं होगी, थोड़ी देर बाद अगर मार्केट के अंदर दोबारा बाइंग आती है, कोई सिग्नल मिलता है, तो दोबारा मार्केट ऊपर भाग सकती है। तो ये स्टॉक्स के ऊपर भी आप लगा करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। अब थोड़ा सा डाउन साइड वाला देख लेते हैं कि भाई जब गिरता है तो किस तरीके से गिरता है वो देखते हैं। ये एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों, ये निफ्टी फिफ्टी का एग्जाम्पल है जिसके अंदर आप देख रहे हैं क्लियरली ये गिरता हुआ आपको नजर आ रहा है। जैसे कि देखिए जी क्लियरली मार्केट देखिए यहाँ से यहाँ तक गिरा, तो उस समय आपको सबसे पहले देखना है कि वॉल्यूम्स क्या कर रहे थे, वॉल्यूम स्पाइक कर रहे थे, बढ़ रहे थे, क्या कर रहे थे। तो देखिए वॉल्यूम पहले क्या थे, contraction मोड में थे, फिर सडनली आप देखेंगे स्पाइक करते हुए हमें वॉल्यूम्स दिखाई दिए, ठीक है। तो मार्केट गिर रहा है, वॉल्यूम्स बढ़ रहे हैं, अच्छी बात है, क्लियर आपको डाउन ट्रेंड दिख रहा है। लेकिन जब मार्केट प्रॉफिट बुकिंग में आएगा, जैसे कि आप देखिए मार्केट प्रॉफिट बुकिंग में आया और वापस अगेन साइडवेज हुआ, तो यहाँ पर जब हमें देखना है कि वॉल्यूम्स क्या कर रहे हैं, क्या volume contraction आ रहा है या नहीं आ रहा, तो आप देखेंगे यहाँ पर volume contraction हमें क्लियरली दिखाई दे रहा है। अब इसी से दोस्तों हमें अंदाजा लग जाता है, इसी से दोस्तों हमें पता लग जाता है कि शायद मार्केट के अंदर दोबारा अगर वीकनेस आई तो मार्केट और गिर सकता है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मार्केट देखिए वापस नीचे गिरा, यहाँ से हमें कंफर्मेशन मिली, उसके बाद देखिए और तेजी से मार्केट नीचे गिरा, साथ में वॉल्यूम्स के स्पाइक्स भी आ गए, तो वॉल्यूम के साथ मार्केट यहाँ पर नीचे गिरता हुआ हमें दिखाई दिया। यही दोस्तों होता है volume contraction एनालिसिस, जिसको हम volume analysis भी कह सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये volume contraction वाला जो मेथड है ये समझ में आपको आ गया होगा। आगे आने वाली वीडियो में जो मार्क साहब ने और चीज़ें बताई है उसके बारे में भी डिस्कशन करेंगे, बीच बीच में वीडियो के अंदर बताते रहेंगे। बाकी इस volume contraction को आप अपनी स्ट्रेटेजी के साथ एड ऑन करके देखिए, आपकी प्रोबेबिलिटी ऑफ विनिंग ट्रेड्स थोड़ी सी आपके बढ़ जाएंगे और मुझे उम्मीद है ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा trading के अंदर। बाकी आपकी क्या राय है इस volume contraction के बारे में, थोड़ी सी एनालिसिस करके ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों वीडियो वाइंड अप करने से पहले एक छोटा सा अपडेट आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों हमने लॉन्च करा इंट्राडे trading का एक कोर्स जिसके अंदर हमने साइकोलॉजी, रियलिस्टिक टारगेट, कैसे इंट्राडे में पैसा बनाने की अप्रोच आपकी होनी चाहिए, option scalping, option systematic trading, equity intraday trading, इसके बारे में दोस्तों हमने इस कोर्स के अंदर बात करी है। अगर आपको ये कोर्स चाहिए तो बहुत छोटा सा काम करना है। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, साथ में इस वीडियो के बारे में आपका क्या ओपिनियन है, volume contraction के बारे में क्या ओपिनियन है, ज़रूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स के अंदर। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, नहीं तो डिसलाइक। और उसके बाद दोस्तों एक गूगल फॉर्म हमने प्रोवाइड कराया है डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में, उस फॉर्म को फिल करके भेज देना ताकि हम आपको वो कोर्स आज या कल के अंदर प्रोवाइड करा सके। एज सुन एज पॉसिबल हम आपको ईमेल कर देते हैं, ईमेल के थ्रू आपको मिल जाता है। तो मेल आईडी आपकी बिल्कुल सही होनी चाहिए, इस बात का ज़रूर ध्यान रखना। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो के अंदर, जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।